Hello everyone and welcome my YouTube channel Narendra classes. हाल ही में government of India ministry of home affairs के द्वारा एक वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट जारी किया गया है। तो ये है आप BSF AIR WING GROUP C ONLINE FORM 2021। पोस्टों की बात करें तो ये assistant aircraft mechanic, assistant radio mechanic और कांस्टेबल या स्टोरमैन के लिए है। आप सभी ऑल इंडिया में मेल या फीमेल कोई भी हैं तो ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं एप्लीकेबल होने पर। तो आज के इस वीडियो में हम सभी जानेंगे इम्पॉर्टेंट डेट्स क्या होगी, एज लिमिट क्या होगी और वैकेंसी डिटेल्स और आपका एलिजिबिलिटी क्या होगी और सैलरी क्या रहने वाली है। तो आप सभी चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके। तो वन बाय वन हम सभी के बारे में जानेंगे। बात कर लेते हैं नेम ऑफ पोस्ट की। तो ये जो आपका पहला है असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक यानी एएसआई के लिए। अगर हम विंग की बात करें तो ये रोटरी विंग है इन दोनों के लिए। तो ट्रेड वाइज हम देखेंगे, मैकेनिकल आपका ट्रेड होना चाहिए, ये एयर फ्रेम एंड इंजन से। तो इसमें आपका अनरिजर्व की सिक्स वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस की वन है, एससी की वन है और एसटी की वन। अगर हम टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो नाइन है, जिनमें आपका ई एक्स सर्विस मैन के लिए टेन परसेंट रिजर्व किया गया है और वोमेन के लिए चौदह से पंद्रह परसेंट रिजर्व किया गया है। अगर हम बात कर लेते हैं लेवल फाइव से आपका पे सैलरी रहने वाला है, ये उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक रहेगा। ओके, नेक्स्ट है आप सभी का जो नेक्स्ट ट्रेड है इसी एएसआई पोस्ट के लिए, तो ये है एवियोनिक्स से, इसमें इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट, रेडियो या रडार होगा। तो इसमें आपका अनरिजर्व की टेन पोस्टें हैं, ईडब्ल्यूएस की वन है, एससी की बात करें तो वन है और एसटी की one. Total number of post आपकी थर्टीन है, जिसमें आपका ई एक्स जो आपका क्या नाम है सर्विसमैन है, इसके लिए है आपका टेन परसेंट और वोमेन के लिए आपका फोर्टीन से फिफ्टीन परसेंट रहेगा। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट आपका है फिक्स्ड विंग के लिए। तो इसमें आपका मैकेनिकल ट्रेड से है तो अनरिजर्व की वन पोस्ट है और नेक्स्ट है ईडब्ल्यूएस की वन है, ओबीसी की टू है, एससी की वन और एसटी की one. Total number of post आपकी सिक्स हैं, जिनमें आपका क्या नाम है टेन परसेंट ये है आपका ई एक्स सर्विसमैन के लिए और फोर्टीन से फिफ्टीन परसेंट आपका वोमेन के लिए है। तो नेक्स्ट है आपका, यदि आप एवनिक्स से हैं, इलेक्ट्रिकल एंड इंस्ट्रूमेंट से, तो इसमें आपका अनरिजर्व की वन पोस्ट है, ओबीसी की टू है और बात करें एससी की वन है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी फोर है और ये आपका ई एक्स सर्विसमैन और वोमेन का वैसे ही है जैसे ऊपर वालों में है। तो नेक्स्ट है A L H slash Dhruv wing के लिए आपका मैकेनिकल ट्रेड होना चाहिए। इसमें अनरिजर्व की सिक्स वैकेंसी हैं, ई डब्ल्यू एस की टू हैं, ओ बी सी की फाइव हैं, एस सी की थ्री हैं, एस टी की वन है। Total number of post seventeen है और इसमें भी आपका क्या नाम है, जो ई एक्स सर्विसमैन है टू परसेंट आपका होगा और वोमेन का सभी में वही फोर्टीन से फिफ्टीन परसेंट होगा। अब टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की बात करते हैं तो ये हैं अनरिजर्व की ट्वेंटी फोर हैं, ई डब्ल्यू एस की फाइव हैं और नाइन आपकी ओ बी सी की हैं, एस सी की सेवन है और एस टी की फोर हैं। टोटल की बात करें तो ये हैं फोर्टी नाइन वैकेंसीज़। ओके, तो नेक्स्ट हम सभी देख लेते हैं जो नेक्स्ट वैकेंसी है जिसमें आपका असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक ये है ना, इसमें आपका रोटरी विंग के लिए बात करते हैं। इसमें एवियोनिक्स से आपका डिप्लोमा होना चाहिए। अगर आपका जो जनरल की वैकेंसी टू है, ई डब्ल्यू एस की वन है और जो आपका एस टी की है वो है थ्री वैकेंसीज। अब बात कर लेते हैं इसमें फिक्स्ड विंग के लिए, तो इसमें एवियोनिक्स से होना चाहिए। इसमें आपका जनरल के लिए आपका वन वैकेंसी है, एस टी के लिए वन है। बात कर लेते हैं A L S slash Dhruv के लिए, तो इसमें भी एवियोनिक्स से आपका डिप्लोमा होना चाहिए। वन वैकेंसी आपके अनरिजर्व के लिए है और बात करें ओ बी सी के लिए थ्री है, एस टी के लिए फोर है। बात कर लेते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ के लिए, तो इसमें आपकी टोटल नंबर, इसमें अनरिजर्व की फोर है और आपका जो ई डब्ल्यू एस का वन है, ओ बी सी की थ्री है और एट आपकी एस टी की है। अब बात कर लेते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, तो ये आपकी हो जाएंगी, ये होंगी सिक्सटीन वैकेंसीज़। नेक्स्ट है कांस्टेबल या स्टोर मैन के लिए, तो इसमें आप सभी की जो अनरिजर्व की फाइव वैकेंसीज़ हैं और बात करें तो आपका जो ई डब्ल्यू एस की वन है, ओ बी सी की वन है, एस टी की वन है। इसकी हम बात कर लेते हैं पे मैट्रिक्स यानी सैलरी की, तो ये आपका इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये पर मंथ रहने वाला है। सी पी सी यानी सब कुछ मिला करके कटपिट के। अब बात कर लेते हैं नोट पॉइंट इसमें लिखा हुआ है, ये जो एप्लीकेशन मोड होगा ऑनलाइन होगा, जैसे मैंने वीडियो के स्टार्ट में बताया आप सभी को। और लास्ट डेट जो है ये आपका स्टार्ट डेट से थर्टी डेज़, यानी आपका जो स्टार्ट डेट है ऑनलाइन का वो सत्ताईस छः दो हज़ार इक्कीस है। तो लास्ट डेट की बात करें तो ये छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस है, यानी आपके पास थर्टी डेज़ का टाइम होगा ऑनलाइन करने का। अब बात कर लेते हैं एज लिमिट की, तो ये जो एज लिमिट काउंट होने वाली है ये लास्ट डेट यानी छब्बीस सात दो हज़ार इक्कीस से काउंट होगी। ओके, चलिए अब बात कर लेते हैं ये जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगा तो ए एस आई यानी असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक के लिए, तो इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपका थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए, जो आपका मतलब समकक्ष ट्रेड है, जो ट्रेड मांगा गया है। ओके, अब बात कर लेते हैं असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक के लिए, तो इसके लिए भी आपका थ्री इयर्स का डिप्लोमा होना चाहिए रिलेटेड ट्रेड से किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से। नेक्स्ट है आपका कांस्टेबल या स्टोरमैन के लिए, तो इसके लिए आपको हाई स्कूल पास होना चाहिए, साथ ही साथ आपके पास कंप्यूटर नॉलेज होना चाहिए। ओके, अब बात कर लेते हैं नेम ऑफ पोस्ट, ये जो एज होनी चाहिए, तो एज आपका 28 साल होना चाहिए, नॉट एग्जिस्टिंग यानी 28 साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कांस्टेबल और स्टोरमैन के लिए, तो ये 20 से 25 साल एज होनी चाहिए। और ये जो ए एस आई यानी ए असिस्टेंट एयरक्राफ्ट मैकेनिक और असिस्टेंट रेडियो मैकेनिक, इन दोनों के लिए 28 साल आपकी एज होनी चाहिए। अब बात कर लेते हैं ऑनलाइन आवेदन आप कैसे करेंगे, तो आप सभी को W W W dot B S F dot government dot in पर जाकर आप सभी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। मैं आपको इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और इसकी नोटिफिकेशन लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सभी आसानी से फिर से देख सकते हैं। यदि वीडियो को लेकर कोई भी डाउट है तो आप सभी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।